हाय फ्रेंड्स, मैं निकिता। आज मैं आपको ये बच्चे की हाफ स्वेटर बनाना बताऊंगी। इसे जीरो से लेकर एक साल के बच्चे आराम से पहन सकते हैं और इसे दो साल भी वो यूज़ कर सकते हैं। इसका पिछला पल्ला बिल्कुल प्लेन है और इसमें जो मैंने यार्न यूज़ किया है वो मिलेनियम यार्न है वर्धमान का, जो फोर प्लाई है। इसमें गले और बाजू का बॉर्डर मैं डबल करके बनाई हूँ और ऊपर में इसे मैंने खुला रखा है ताकि मैं दोनों साइड में बटन लगा दूँ तो बच्चे को पहनने में ज़्यादा आराम होती है। और ऊपर में दोनों साइड देखिए, यहाँ पर मैंने क्रोशिए से अलग से पट्टी बना दी है ताकि इसमें होल्स भी रहते हैं क्रोशिए के लॉन्ग में। क्रोशिए से जो लॉन्ग बनाते हैं उसमें देखिए होल्स खुद बने होते हैं ताकि बटन आसानी से लग जाए। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसकी बॉर्डर बारह नंबर की सिलाई पे बनाई हूँ और इसमें टोटल सिक्सटी फाइव फंदे लिए हैं और बॉर्डर को एक सीधा और एक उल्टा के क्रम में दोनों ओर से बनाई हूँ। और इसकी टोटल लेंथ अगर आप नापें तो डेढ़ इंच इसकी लेंथ है। डेढ़ इंच मिलेनियम यार्न में जो फोर प्लाई का है वो चौदह सिलाई में पूरी हो जाती है, ये बारह नंबर की सिलाई पर। ये चौदह सिलाई बॉर्डर बुनने के बाद ऊपर डिज़ाइन डालकर स्वेटर को बनाएंगे। आगे फंदा बिल्कुल नहीं बढ़ाते हैं इसमें, बस सिलाई को चेंज करते हैं। जैसे बारह नंबर पे बॉर्डर बनाई हूँ तो सिलाई यहाँ पर नौ नंबर यूज़ करना है मुझे पल्ले को बनाने में। इसकी डिज़ाइन की वीडियो मैं अलग से बनाऊंगी तो उसे बाद में बताऊंगी। अभी पहले सिर्फ स्वेटर बनाना बता रही हूँ कि कैसे बनाते हैं इसे। बॉर्डर के बाद साढ़े सात इंच बुनेंगे, यानी टोटल सिक्सटी टू सिलाई बुनेंगे। और अगर बॉर्डर लगाकर इसे नापेंगे तो ये नौ इंच की लंबाई होनी चाहिए। उसके बाद मुड्डे को घटाएंगे। मुड्डे में पाँच और दो घटाएंगे, यानी एक सिलाई में पाँच पाँच फंदे दोनों ओर से और फिर अगली सिलाई में दो दो फंदे दोनों तरफ से घटाएंगे, यानी सात सात फंदे मुड्डे में मुझे घटाना है। मुड्डे घटाने के बाद दस सिलाई बुनेंगे, उसके बाद गले को घटाएंगे।
यहाँ पर दोनों कंधों में चौदह चौदह फंदे रखेंगे और बाकी फंदों को बीच के गले में घटा लेंगे। बीच के गले को कैसे बांटते हैं ये मैं अभी बता देती हूँ। जैसे इसमें मैंने टोटल 65 फंदे लिए हैं तो उसमें दोनों ओर साथ साथ फंदे मैंने मुड्डे पे घटाए हैं तो चौदह फंदे उसमें माइनस कर लेंगे और फिर चौदह चौदह फंदे कंधे के यानी अट्ठाईस फंदों को माइनस कर लेंगे। तो 65 फंदे में मुझे इतने फंदे माइनस कर ले। यहाँ पर गले में मुझे टोटल 23 फंदे घटाने हैं, क्योंकि 65 फंदे में मुझे कंधे पर 28 फंदे चौदह चौदह फंदे दोनों ओर की तरह का रखना है और चौदह फंदे मैंने घटा लिए हैं बाजू के दोनों ओर साथ साथ तो मेरे 23 फंदे बचेंगे, जिसमें बीच में मुझे सबसे पहले तेरह फंदे को घटाएंगे और उधर बचेंगे मेरे टोटल दस फंदे। दस फंदे में दोनों ओर से तीन तीन फंदे को एक बार घटाएंगे और फिर दो दो फंदे को एक बार घटाएंगे, यानी थ्री स्टेप्स में मुझे गोल गले को घटाना है और बाकी बचे फंदे को फिर दोनों ओर से कंधे तक बुन लेंगे। गले से कंधे तक तीस सिलाई बुनेंगे। अब यहाँ पर अगले पल्ले में सिर्फ बॉर्डर बनाना है पहले। इसमें अगले पल्ले का अलग बॉर्डर बनाती हूँ और पिछले पल्ले का अलग बॉर्डर बनाती हूँ। यहाँ पर पूरे बॉर्डर में मुझे 56 फंदे लेने हैं, जिसमें बीच से आधे दूरी पर 28 फंदे और फिर बीच से उधर की दूरी पर 28 फंदे, यानी टोटल में 56 फंदे लेंगे और 18 सिलाई सीधी उल्टी के क्रम में बुनकर उसे घटाएंगे नहीं, पूरे फंदे को यूं ही उतार लेते हैं। बाजू में भी दोनों इसमें टोटल मुझे 80 फंदे लेने हैं बॉर्डर में। इसे भी बराबर बांट कर ही लेंगे, जैसे 40 मुझे आधे दूर तक और 40 उस तरफ, दोनों ओर 40-40 मिलाकर 80 फंदे बॉर्डर के लेंगे। और एक बात ध्यान रखेंगे कि बॉर्डर गले का और बाजू का भी मुझे 12 नंबर की सिलाई पर ही बनाना है। और बाजू में भी 18 सिलाई बॉर्डर बुनने के बाद फंदे को घटाएंगे नहीं, बस ऐसे ही पूरे फंदे को उतार लेंगे। इसकी इसे भी मैं अभी आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि गले और बाँह की बॉर्डर को कैसे सिलते हैं।
ये स्वेटर का पिछला पल्ला है, इसे बिल्कुल अगले पल्ले की तरह ही बनाना है मुझे। इसमें सिर्फ फंदे में बस दो फंदे में कम लेती हूँ, इसमें ली हूँ दो फंदे कम ली हूँ अगले पल्ले से, सिर्फ इसमें 63 फंदे ली हूँ और बाकी इसकी सारी लंबाई और हर कुछ अगले पल्ले में जैसे बताया था वैसे ही बना लेंगे। कंधे पर भी उतने ही फंदे रखेंगे और बाकी के बीच फंदे को छः सिलाई पहले घटा लेते हैं। छः सिलाई पहले घटा करके फिर कंधे को छः सिलाई ऊपर बुन लेंगे ताकि पीछे गले पर मुझे चुभे ना। और फिर उस बीच के फंदे में बॉर्डर बुन लेते हैं अठारह सिलाई और इसे भी वैसे ही उतार लेते हैं। मैं अभी बॉर्डर आपको बनाकर और सिल कर बताती हूँ। ये छोटे बच्चे की स्वेटर है, लगभग दो साल की। इसके गले का बॉर्डर मैं सिल कर बता रही हूँ ताकि आप इसी ढंग से डबल बॉर्डर को जब भी बनाएं तो सिलें। इतनी दूर मैं सिल कर आपको थोड़ा सा बता दे रही हूँ। देखिए जहाँ पे ये फंदा है इसको मैंने घटाया नहीं है, बस इसमें एक एक फंदे को देखिए इस ढंग से लेकर बिल्कुल हल्के हाथ से सिलेंगे। इसे बहुत टाइट नहीं करना है ताकि बच्चे का सर आसानी से आ जाए, क्योंकि ज़्यादा टाइट स्वेटर होने से बच्चे बहुत चिल्लाते हैं स्वेटर पहनने में। इसलिए अधिकतर बच्चों के स्वेटर में मैं डबल बॉर्डर को ही देना ज़्यादा पसंद करती हूँ। ठीक इसी तरह से बाजू के बॉर्डर को भी सिल लेंगे। मैं अगले पल्ले का गले का बॉर्डर अलग से बनाती हूँ और पिछले पल्ले का अलग से बनाकर फिर दोनों को सिलती हूँ। लेकिन बाजू का जो बॉर्डर यानी मुड्डे का जो बॉर्डर, गले का बॉर्डर बनाने के बाद ये बॉर्डर से लेकर पूरे कंधे में फंदे को उठाकर वहाँ पर लगभग एक इंच का दोनों ओर से सीधी सिलाई में या एक सीधा एक उल्टा या क्रोशिए से आपको जैसा भी मन हो ये एक इंच का करीब या उससे कम ही बॉर्डर बना लेते हैं ताकि ये पट्टी की तरह हो जाए और उसमें बटन लगाया जा सके और ये कंधे पर ओपन रहेगा। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें।